Munawar Faruqui के एंट्री होते ही मीडिया ने इग्नोर किया ayesha khan को। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर कल एक फंक्शन था जहाँ पर ayesha khan, munawar faruqui और बाकी के बिग बॉस कंटेस्टेंट्स भी गए हुए थे और यहाँ पर मीडिया जो है वो ayesha khan की तरफ काफी ज्यादा फोकस कर रही थी। ayesha khan से बहुत सारे सवाल पूछ रही थी, उनका इंटरव्यू ले रही थी। पर जैसे ही उधर से munawar faruqui की एंट्री होती है भाई, सारी की सारी मीडिया जो है वो munawar faruqui की तरफ चली जाती है और ayesha khan जो है वो भीड़ में बोल सकते हैं कि दब जाती है, यानी कि वो पीछे छूट जाती है। और ayesha khan के पास बिलीव नहीं करोगे एक भी मीडिया वाला नहीं रह जाता, यानी कि जितना भी कैमरा और लाइट्स थे वो सारे के सारे munawar faruqui की तरफ चली जाती, सारी मीडिया मुड़ जाती है और munawar faruqui के फोटोज और वीडियोज लेने लगती है और ayesha khan बेचारी पीछे इधर छूट जाती है। अब इस चीज को देखकर पब्लिक का एक ही चीज बोलना है भाई कि कर्मा जब हिट बैक करता है ना तो कुछ यही होता है। ayesha khan ने बिग बॉस के अंदर munawar faruqui का बहुत ही ज्यादा बेइज्जती किया, उनको बदनाम करके फेम बटोरना चाहा, पर अब रियलिटी जो है वो उसके सामने है। आखिर कौन जलील हुआ और किसको फेम मिला ये तो साफ नजर आ रहा। वहीं कुछ लोगों का कहना है कि मीडिया के अंदर थोड़ी तो ह्यूमैनिटी होनी चाहिए, मतलब कि एक दो मीडिया वाले तो कम से कम आयशा के पास रह ही सकते थे ना, सारे के सारे मुनावर के पास क्यों चले गए, ये तो गलत बात है। साथ ही ये भी बोला जा रहा है कि मुनावर के सामने आयशा की कोई भी वैल्यू नहीं है। फिलहाल दोस्तों आपको क्या लगता है कि ayesha khan के साथ जो भी चीजें हो रही वो सही हो रही या फिर गलत हो रही? आप नीचे कमेंट करके अपनी राय जरूर बताइएगा। ऐसे और भी अपडेट्स के लिए khabri man को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा।